आप सब कैसे हैं आसा करती हूं कि आप सब अच्छे ही होंगे ये देखिए मैं लेडि शॉक्स diyorum लेकर आई हूं अंगूठे वाले नए डिजाइन में डिजाइनर सोक्स हैं यह फ्लोवर बनकर आते हैं इस तरह से यहाँ पर और यह यहाँ पर मैंने नए डिजाइन में बनाए है यह देखिए बहुत सुन्दर डिजाइन बनकर आया है इस तरह से आज हम यह बनाना सीखेंगे इसमें हम सबसे पहले 49 फंदे डाले बनाते हैं और ये designer border बनाएंगे यह मैंने बारे लाइन का border बनाया है 24 सलाई बनाई है border की इसमें 24 सलाई border की बनाई है पहले हम border बनाने सीखेंगे 49 फंदों पर उसके बाद हम नए डीजाइन में lady's socks बनाने सीखेंगे फ्लोवर वाले ठीक है अब हम बनाने स्टार्ट करेंगे इन्हें इन्हें बनाने के लिए हमने दो रंग की ओन ली है डार्क ब्लू और लाइट ब्लू और नो नंबर की सलाई ली है हमने बोडर भी नो नंबर की सलाई में ही बनाना है नो नमबर की सलाई से स्टार्ट करेंगे शुरू से, अब हम पहले फंदे बनाते हैं, इसमें हमने 49 फंदे डाल लिये हैं, नो नमबर की सलाई में, नो नमबर की सलाई से हम स्टार्ट करेंगे, अब यहाँ पर पहले हम बोर्डर बनाएंगे, बोर्डर, चार सलाई का फिर एक फंदा सिलिप ये देखे ये दो फंदे हैं पहला हमने एक फंदा उल्टा बुना है फिर एक फंदा सिलिप किया है यही दो फंदे हमें पूरी रो में रिपीट करने हैं एक फंदा उल्टा बुनेंगे इस तरह से फिर एक फंदा सिलिप करेंगे फिर एक फंदा उल् करेंगे यह हम पूरी रो में इसी तरह से बनाते जाएंगे एक फंदय उल्टा एक फंदय स्लिप एक फंद्य उल्टा एक फंद्य स्लीब आखिर में दो फंद्य बच्चते हैं यह देखिए एक दो आखिर का फंद्य उल्टा आता है उल्टा बुनेंगे और यह आखिर का फंद्य है एक फंद्य उल्टा पीछा करेंगे इसको सीथा बुनेंगे यह हमारे फिर्ष्ट रोव पूरी हो गई यह देखिए फिर्ष्ट रोव पूरी हो गई है फिर्ष्ट रोव है सीथी साइड पहला फंद्य सिलिक्ट करेंगे बाकि सभी फंद्य उल् उल्टी ही बनेगी व्रों पूरेंगे दीसरी चैन्जे साइड की अब हम सीथी साइड है तीसरी स्लाई अब हम एक वन्दाब्स सीप करेंगे इस में यहां पर थोड़ा सा चेंज करेंगे फिर्स्ट रोपर हमने उन आगी की थी और एक फंदा पहले उल्टा बुना था इस पार हम एक फंदा पहले सिलिप करेंगे फिर एक फंदा उल्टा बुनेंगे अब यह देके 2पंदे हो गए हैं पहलापन न हमने। इस पपनसृत्यप हुछ पुनने हैं, पूर्डी रोशने इसलिप करते रहना इॉज प्ल्सृत् aventümü, यह थी फफननसृत्यप इस पर इंदा सर्फ on the slipुट और ओल्प गई। एक फंदा सिलिप करेंगे, एक फंदा उल्टा, फर्स्ट रो में हमने पहले एक फंदा उल्टा बुना था, फिर एक फंदा सिलिप किया था, तीसरी स्लाइप पर हम पहले एक फंदा सिलिप करेंगे, फिर एक फंदा उल्टा बुनेंगे, और इसी तरह से फिर ये दो फंदे इसी तरह रिपीट करेंगे एक फंदा सिलिप, एक फंदा उल्टा इस तरह से स्लाइप पूरी करेंगे एक फंदा सिलिप, फिर एक फंदा उल्टा एक फंदा सिलिप, फिर एक फंदा उल्टा आखिर में दो फंदे बस्ते हैं ये एक फंदा उल्टा बुनाए हमने इसके बाद ये फंदा सिलिप किया जाएगा ये यहाँ पर सिलिप फंदा आया है उन पीछे करेंगे आकिर का फंदा एस्दा स्टीच इसको सीधा बुन लेते हैं इस तरह से ये हमारी तीसरी सलाई भी पूरी हो गई 4th row है wrong side पहले फंदा सिलिप करेंगे बाकिके सफ़ी फंदे उल्टे उल्टे बुनकर सलाई को पूरी करेंगे ये पूरी सलाई उल्टी बनेगे कि यह पूर्टर का चार सलाई हो गई है यह देखें दो लाइन बनकर आगилась एक तो दो लाइन बन गई है दस हूर आप में इस तरह से हमें बारइया आई फर्स्ट रोसं करांगे पहलाज सीर हो बैंक सकते कुछा कृप हैंगे मौनस आगे करेंगे इंसके करेंग सीराइस हम count नहीं करते, उसके बाद एक फंदा उल्टा बुना है, एक फंदा slip किया है, फिर से यही दो फंदे repeat करते रहना, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा slip, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर एक फंदा slip करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा slip, इस तरह से यह हम रीपीट करेंगे मैं इसी तरह से यह चार सलाय बार बार रीपीट करनी है तो हुआ होँगे स्लिपि बना पे दांड सिफिग एक में पंदा फिर होगा इस्तार है यह दो-धो फंदे करते रहना है यह फ्रस्ट रो से हमने पिर से स्टार्ट कर दिया है इस तरह से हमने 12 लाइन बनानी है इस तरह से बॉर्डर की यह देखिए इस तरह से डिजाइन वाला बॉर्डर बन कर आएगा हमने इसके 24 सलाई बनाई है हम 24 सलाई बनाकर फिर आपको दिखाते है अब यह इतना बॉर्डर हमने बना दिया है इसमें 12 लाइन बनाई है एक, दो, तीन, चार, पाँच, चार, साट, आर, नो, दस, ज्यार, बारे, बारे लाइन बनाई है, 24 सलाई बनाई है बॉर्डर हमारा पूरा हो गया है अब यहां से हम डिजाइन बनाने श्टार्ट करेंगे अब हम यहाँ पर color change करेंगे, इसके लिए हमने यहाँ पर 49 फंदे लिए हैं, तो हम 24 फंदे इस side में रखेंगे, 24 फंदे इस side में, बीच में एक फंदे act रहा है, उस पर हम flower बनाएंगे, ठीक है, यहाँ से हम बनाने start करेंगे, फर्स्ट कलर से हमने border बनाया था, अब second color लग फंदे सीधे, एक, दो, ती, एक फंदा slip करेंगे, यह चार फंदे होगे, चार फंदों का design है, तिन फंदे सीधे, एक फंदा slip, एक, दो, ती, और एक फंदा slip, इसी तरह से 24 फंदे तक बनाते हैं, दो, ती, एक, दो, ती, फंदे सीधे, एक फंदा slip, एक, दो, ती, चार, पांच, छे, साथ, आख, नो, दस, ग्यारा बार, बारत उनी 24, 24 फंदे हो गए है, यह इधर की side के हमारे 24 फंदे हो गए, अब यह बीच का एक फंदा है, इस पर हम flower बनाएंगे, उसे बनाने से पहले, इधर की side एक फंदा, प्लॉवर बनाते हैं इसे एक फंदे पर नो फंदे बनाने हैं एक फंदे बना के लेफ्ट नीडल पर डालेंगे फिर इसे त्वारा से बनेंगे सीधा एक फंदा फिर द्वारा से बनेंगे इसे फिर लेफ्ट नीडल पर डालकर द्वारा बनेंगे दो फंदे बनेंगे फिर एक फंदा बनेंगे फिर लेफ्ट नीडल पर डालकर फिर इसको सीधा बनाएंगे एक फंदा बनाएं तीन हो गए अब ये चार इस तरह से हमें नो फंदे बनाने एक दो तीन चार हो गए एक फंदा बुनेंगे फिर इसे लेफ्ट नीडल पर डालकर सीधा बुनेंगे फिर एक फंदा बुनेंगे लेफ्ट नीडल पर डालकर फिर सीधा बुनेंगे इसे फिर एक सीधा फिर से लेफ्ट नीडल पर डालकर सीधा बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, साथ होगे फिर से आठ वा इस तरह हैं नो फंदे पुल लेने हमें एक ही फंदे में यह नो फंदे होगे, एक फंदे में अब इस फंदे को हम गिरा देंगे ठीक है, यहाँ पर हमने एक फंदा बिन बुने लिया है तो इसको भी सिलिप कर लेंगे एक फंदे को अब यहाँ से फिर से स्टार्ट करेंगे तीन फंदे, सीधे, एक फंदा सिलिप ठीक है, इसी तरह सा बाखिर तक इसी तरह से बनाएंगे तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, एक फंदा सिलिप सिज़े, एक फंधाशिप तीन फंदे सिज़े एक फंदाश लिप कर देखले हम, लिए नहीं कर दिजिए ऐक पन्द स्वोट प्राइख अनुममों 3 हो सीधे यह, इसमें नहीं मैं नहीं हो सांदे रह्या। यहां पर full cut design बनाया है अब यह हमारी first row पूरी हो गई wrong side है second row यह हमारी दूसरी तीन फंदे सीधे बनाएंगे यह इसे slip कर लेते हैं फंदे को slip करेंगे उन पीछे लेकर जाएंगे 2 फंदे सीधे अब उन आगए करेंगे जो फंदा हमने commute किया था उसको फिर से sauce ब्हाइब करेंगे और पीच्छ लेकर जाएंगे फिर से तीन फंदे सीधे बनाएँगे इस तरह से ली लिए करेंगे जो फंद है उश्umm के लेंगे इस तरह से यह चार-चार चार फंदो का पहला तीन फंदे सीधे बुने फिर एक फंदे सीधे फिर एक फंदे सीधे फिर एक फंदे सीधे उन आगे कर रखेंगे फिर उन पीछे लेकर जाएंगे तीन फंदे सीधे होगे उन आगे यहाँ पर एक फंदे सिलिप है इसको सिलिप कर लेते हैं उन पीछे लेके जाएंगे एक फंदे पर हमने नो फंदे बनाए थे यह नो फंदे सीथे बनाएंगे इस तरह से नो पंदे सीथे के यह नो फंदे सीथे होगे एक तो वह ुन आगे करेंगे अपनी तरफ यह फंदा सीलिप है इसको सिलिप कर लेंगे फिरन पीछे लेकर जाएंगे फिर सेimosite सीथे इस तरह से हमने दूसरी साइड बनाया थ tiles종 पूरी करेंगे शाइड़ असे तरह से यौन आगे एक पंदा सिलिफ करेंगे उन पीछ तीन फंदा सीधे बनायंगे वहापर हम color change करेंगे फिर डाक ब्रू लगाएंगे अब हम एक पंदा सीधा फिर एक पंदा सिलिप करेंगे अब हम इन तीन फंदों पर डिजाइन बनाएंगे अब ये वालत ये तीन फंद है ना एक दो तीन ये फंदा बीच का सिलिप करेंगे और इसका एक फंदा इधर का लेंगे एक फंदा इधर का ये तीन फंदों पर डिजाइन बनाएंगे तीन फंदे सीधे ब सिल्व फिर से 3 फंदे सीधेंी एक दो टी एक पंदे सिधें। थी पंदे सीधें। यहीं यहाँ तक हो गया पूरे अब हम यहाँ पर आगये। दो फंदे बचते हैं ये और दो ये पीछ के 9 फंदे हो गए दो फंदे हम इधर से लेकर यह 13 फंदे सीधे बनाएंगे इस से इस कलर से हम 13 फंदे सीधे बनेंगे ये दो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बार, और ये तहरे ये तहरे फंदे सीधे बनाएं हमने सेकिंड कलर से तीसरी सलाई पर ठीक है यहां से यहां तक होंगे पूरा अब ये फंदा हमने सिलिप किया था तो अब हम इस फंदे को सिलिप करेंगे यहां पर ये इस साइड भी ये सिलिप है फंदा इस साइड से भी सिलिप कर लेंगे और फिर से इन तीन फंदों को सीधा बनेंगे एक, दो, तीन, एक फ फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, आखिर में दो फंदे बसते हैं, एक फंदा सिलिप करेंगे, और आखिर का फंदा सीधा बुन कर लेंगे, यह हमारी तीसरी सलाई भी पूरी हो गए, अब यह रोंग साइड है, चोथी सलाई हमारी फौर्थ रो है, इसको पहला इस फंदे को सिलिप कर लेते हैं, इसको सीधा बुन लेते हैं, इस तर ऐसे, पहला फंदा सीधा बुनेंगे, उन आगे करेंगे, इस फंदे को सिलिप करेंगे, जो सिलिप फंदा किया है, उसको सिलिप करके लेंगे, फिर से उन पीछे लेके जाएंगे, यह तीन फं फंदे सीधे बनाएंगे। इस तरह सा यह चोथी सलाई है एक फंदां सिलप करेंगे और पीछ आइँ अब यह यहां तक हमने बना दिया है। यहां पर हमने slip फंदा लिया था अब यहां बीच में 13 फंदे हमने सीधे बनाए थे यह 13 फंदे हैं इनको सीधे बनाएंगे यह जो slip का फंदा है उसको slip लेंगे यह देखे slip किया फिरून पीछे की और अब यह 13 फंदे हैं इनको सीधे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांज, छे, साथ, आत, नो, दस, ग्यारे, बारे, तहरे, यह तहरे फंदे सीधे होगे, फिर सरुन आगे करेंगे अपनी तरफ, यह फंद एसलिप का है, इसको सिलिप करेंगे, फिर उन पीछे लेकर जाएंगे, फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, उन आगे करेंगे, फिर से फंदा सिलिप करेंगे, उन पीछे करेंगे, फिर तीन फंदे सीधे बनाएंगे, इस तरह से हम सलाई को पूरी करेंगे, आखिर में दो फंदे बसते हैं, उन आगे करेंगे, फंदा सिलिप करेंगे, आखिर का फंदा उन पीछे करक सीधा बनाएंगे ये 4 सलाई पूरी हो गए अब ये 50 सलाई थी साइड अब इसको हम फश्ट रो की तरह बनाएंगे जैसे हमने फश्ट रो बनाई थी और यहां पर हमने ये नो फंदे बढ़ गए हैं इसमें से चार फंदे इस साइड लेंगे चार फंदे इस साइड अब बीच के फंदे पर ये फ्लोवर बनाएंगे इस तरह से जो बीच का एक्स्ट्रा फंदा है उस पर फ्लोवर बनाएंगे चार फंदे इस दर की साइड चार फंदे इस दर की और फिर तीन फंदे सीधे 1-2-3 फंदे सीधे पिर से एक पंदा सीलिप करेंगे यह चार फंदे होगे चार फंदों को पटी जाएंगे फिर से 3 फंदे सीधे एक दो तीन एक फंदा से लिप करेंगे तिन ने पहला इधर की साइड 24 फंदे रखेंगे अब उसमें हम 4 फंदे प्लस कर देंगे तो यहाँ पर 28 फंदे हो जाएंगे चार फंदे प्लस करने पर अब 28 फंदे इधर की साइड रखेंगे हम इस तरह से एक यह 28 फंदे हो गैं थीक है 28 फंदे हो गये 28 फंदे हम इधर की साइड रखेंगे और यह पीछ इसका एक फंदा बचता है एक्सक्रा फंदा इस पर हम फ्लोर बनाएंगे इस तरह से इस पर भी हम एक फंदे पर नो फंदे बनाएंगे एक फंदा बनेंगे फिर इसे लेफ्ट नीडल पर डालकर सीधा बनाएंगे फिर एक फंदा बनाएंगे फिर लेफ्ट नीडल पर डाल कर फिर एक फंदा बनाएंगे इसे दो फंदे होगे इस तरह से नो फंदे बनाएंगे ती चार पांच छै शाट आट और नो ये नो फंदे बन गए इस तरह से नो फंदे बना लिए अब इस फंदे को हम गिरा देंगे अब इस फंदे को सिलिप करेंगे इधर की साइट भी और इधर की साइट भी दो नो फंदे हमने बिन बुने लेने हैं फिर हम स्टार्ट करेंगे रिपीट पैटनर तीन पंद शलिप करेंगे तीन फंद सीधे बनाएंगे इस तरह आखिर में तीन फंद बस ते हैं तीनों सीधे बनाएंगे ये पाच सलाई पूरी हो गई है शटी सलाई है सीथी साइड में थे न इंद उन आगे करेंगे Kirेई फंद सीधे बनाएंगे एक नो enabled तीन उन आगे करेंगे फंदा सिलिप करेंगे जो फंदा सिलिप है उसको सिलिप करेंगे उन पीछे करेंगे जो फंदे हमने सीधे बनाये है उनको सीधे बनाएंगे इस तरह से उन आगे करेंगे उन पीछे लेके जाएंगे फंदे सीधे बनाएंगे उन आगे करेंगे, सिलिप्ट फंदा सिलिप्ट करेंगे, उन पीछे करेंगे, अब ये 9 फंदे हैं, जो हमने 1 फंदे पर 9 फंदे बनाए हैं, इन 9 फंदों को सीधा बनाएंगे, एक, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 फंदे सीधे होगे, फिर उन आगे करेंगे, ये सिलिप्ट फंदा सिलिप्ट करेंगे, उन पीछे करेंगे, फिर तीन फंदे सीधे, एक, 2, 3, फिर उन आगे करेंगे, फंदे को सिलिप्ट करेंगे, फिर उन पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे बनेगे, इस तरह से सलाई पूरी करेंगे हो, छटी सलाई पूरी होगे, साथ भी सलाई है सीधी साइड, अब यह पूरी सलाई सीधी बनेगे, फिर से हम कलर चेंज करेंगे, यह डार्क फ्लू लगाएंगे, फर्स्ट कलर लगाएंगे, एक कलर से दो सलाई बनानी है हमें, दो-दो सलाई का डिजाइन है अब हम दो सलाई ब्लू इस किलर से बनाएंगे फर्स्ट कलर से यह सलाई पूरी सीधी बनेगी एक सलाई सीधी बनेगी इदर की सलाई यह साथवी सलाई भी पूरी हो गई यह पूरी सलाई हमने सीधी बनाएं ठीक है आठवी सलाई है रॉंग साइड इसको हम उल्टी उल्टी बनाएंगे चाहे तो हम इसे सीधी भी बना सकते हैं या उल्टी भी बना सकते हैं मैंने उल्टी बनाई है तो मैं इसलिए इसे उल्टी भी बनाऊंगी पहला फंदर सिलि पूरी सलाई उल्टी बने गी है यह आठवी सलाई भी पूरी हो गई यह हमारे डिजाइन की मोजे के डिजाइन की आठवी पूरी हो गई है यह दीकिए आठवी पूरी होने पर यह एक डिजाइन बन कर आया है और यहाँ पर दो फ्लोवर बन कर आये हैं इस तरह से इस तरह के हमने यहाँ पर चार डिजाइन बनाने हैं चार डिजाइन में आठ फ्लोवर बन कर आएंगे अगर आपको यह चोटा पड़ता है तो एक डिजाइन और बना सकते हैं यह 5-6 नमबर को ठीक आएगा अब फिर से हम यह डिजाइन स्टार्ट करेंगे फर्स्ट रो से और इस बात के धियान रखेंगे जब हम यह डिजाइन स्टार्ट करेंगे तब फ्लोवर के चार फंदे एदर के साइड और चार फंदे एदर के साइड कर देंगे और बीच के फंदे पर हम फिर हम यह डिजाइंघ बना यां यह देखिये फ्रांस यह इतना बन गया है यहां तक यह चार डीजाइन हमने बना दिये इसमें एक दो तीन चार चार डीजाइन बना यह और यह आठ फ्लोवर बन करा हैं इस तरह से यहां तक हमारा कम्प्लीट हो गया है अब इसके आगे का continue हम second part में करेंगे, यह हमारा first part है, आप second part देखना ना भूले, उसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे, जिससे आपको मेरी वीडियो की notification मिलती रहे, second part में हम आपको यह अंगूठे और पंजे बनाना बताएंगे, इसमें जो बनाए हैं, वो बनाना बताएं की के?